हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। स्वागत है आप सभी का वोल्कनो IAS के इस प्लेटफॉर्म पे। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस लेक्चर की, तो ये लेक्चर हमारा ancient and medieval history की क्विज का फोर्थ लेक्चर है। Students, ancient and medieval history के इस क्विज सीरीज़ के थ्रू हम आपका रेगुलरली जो क्विज, जो ancient and medieval history से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं उनको क्विज के थ्रू यहाँ पे सोल्व करते हैं। उनसे रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको हाँ यहाँ पे हम बताते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें कि क्वेश्चंस का आप रेगुलरली प्रैक्टिस करके भी आप बहुत सारे जो कॉन्सेप्ट हैं उनको जान सकते हो। आप देखिए कि ऐसे ही जो क्विज कॉन्सेप्ट के थ्रू हमने यहाँ पे मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से रिलेटेड जो क्विज हैं उनको भी अपलोड किया है। हमने यहाँ पे अगर हम बात करें जो ENVIRONMENT सीरीज है उससे रिलेटेड भी कुछ क्विज हैं उनको भी यहाँ पे अपलोड किया है। तो रेगुलरली आपकी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस होगी, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो आपको नहीं पता है वो आपको यहाँ पे मिलेगी। क्वेश्चन को किस तरीके से अप्रोच करना है, क्या उसकी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है। बिकॉज स्टूडेंट्स प्रेजेंट समय में अगर हम सिविल सर्विस के एग्जाम की अगर हम बात करें तो सिविल सर्विस का एग्जामिनेशन बेसिकली आपको पता है कि एलिमिनेशन जो कॉन्सेप्ट हुआ करता था प्रीलिम्स के एग्जाम के अंदर में, तो प्रेजेंट समय में एलिमिनेशन कॉन्सेप्ट धीरे धीरे यूपीएससी फेज आउट कर रही है। कंप्लीटली जो पेपर है वो नॉलेज बेस यहाँ पे बन रहा है। आपको अगर आपको नॉलेज है, अगर आपने रेगुलरली प्रैक्टिस की है तो आप उस क्वेश्चंस को सोल्व कर पाओगे। तो स्टूडेंट्स, समय ना वेस्ट करते हुए आज का जो क्विज का डिस्कशन है उसे हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें पहले सवाल की, तो यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है, चार साइट हैं उनका नाम दिया गया है और यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से कौन सी साइट है वो यहाँ पे इंडिया के अंदर लोकेटेड नहीं है। तो स्टूडेंट, सबसे पहले अगर हम क्वेश्चन के इस सोर्स की बात करें, आप सिक्स्थ क्लास की जो हिस्ट्री की एनसीईआरटी है उसके लेक्चर्स भी अपलोड हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे, तो आप उस हिस्ट्री की एनसीईआरटी को जाके आप रीड कीजिए। वहाँ पे आपको मैप मिलेंगे, हर चैप्टर के अंदर आपको अलग-अलग तरीके के जो मैप हैं हर एक डायनेस्टी से रिलेटेड आपको वहाँ देखने को मिलेंगे। उन मैप की आप प्रैक्टिस कीजिए, वहाँ से आपको काफ़ी जानकारी मिलेगी कि कौन सी साइट नॉर्थ में लोकेटेड है, कौन सी साइट साउथ में लोकेटेड है, कौन सी साइट्स का यहाँ पे कभी-कभी यहाँ पे वो भी पूछ लिया जाता है डायरेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन कि नॉर्थ में कौन सी है, साउथ में कौन सी है, इस तरीके से भी क्वेश्चन आ जाता है। और इंडस वैली सिविलाइजेशन की कुछ साइट्स से रिलेटेड 2019 के समय में यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था, 2019 के समय में क्वेश्चन पूछा था कि इनमें से कौन सी जो साइट है वो इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर में नहीं आती थी। तो इस तरीके की जो साइट्स हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले यहाँ बात करें कि कौन सी साइट यहाँ नहीं लोकेटेड है, तो इसका आंसर आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन सी साइट कहाँ कहाँ पे लोकेटेड है। सबसे पहले आप देखिए कि हल्लूर नाम की जो साइट है ये प्रेजेंट समय में जो कर्नाटका का जो रीजन है, जो कर्नाटका का रीजन है वहाँ लोकेटेड है।
सदर्न इंडिया के अंदर। अगर हम बात करें दाओजली हेडिंग की, अगर हम बात करें दाओजली हार्डिंग की अगर हम बात करें तो ये साइट आपको जो आसाम है वहाँ पे देखने को मिलेगी और नॉर्थ ईस्ट के अंदर ये पहली साइट थी वहाँ पे मिलती है। उसके बारे में और भी और साइट्स हैं अभी कंटिन्यू यहाँ पे जो प्रोग्रेस है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा चल रही है। अगर और साइट्स मिलती हैं, ये साइट सबसे पहले वहाँ पे मिलती है। इसके अलावा अगर हम बात करें बुर्ज होम की, तो बुर्ज होम कश्मीर के अंदर लोकेटेड है और काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी है पोट्री के पर्सपेक्टिव से। वहाँ पे डिफेंस के लिए किस तरीके से जो, अ, वहाँ पे जो पिट है उसको क्रिएट किया जाता है अपने को, अ, गर्म रखने के लिए भी और वहाँ एनिमल्स से बचाने के लिए भी। और अगर हम बात करें जो हमारा एक लास्ट ऑप्शन है मेहरगढ़ नाम की जो साइट है, प्रेजेंट समय में जो पाकिस्तान के अंदर बलूचिस्तान का जो रीजन है वहाँ पे ये लोकेटेड है। तो बलूचिस्तान के एरिया के अंदर लोकेटेड है और काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट साइट है स्टूडेंट्स मेहरगढ़ की साइट, क्योंकि वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक तो ये ब्यूरियल साइट थी। ब्यूरियल साइट बेसिकली क्या होती हैं कि वहाँ पे दफनाया जाता था लोगों को, और दफनाने का वहाँ कॉन्सेप्ट ऐसा था कि वो लोग उस समय में जो लोग हुआ करते थे वो दूसरे जन्म के बारे में, बर्थ आफ्टर द डेथ के बारे में वो माना करते थे, दूसरे जन्म के कॉन्सेप्ट को वो एक्सेप्ट किया करते थे। इस वजह से आपको देखने को मिलेगा कि जब भी किसी पर्सन की वहाँ डेथ होती है तो डेथ होने के साथ ही आपको वहाँ देखने को मिलेगा कि उसके साथ में उनका जो फेवरेट एनिमल होगा, जो उसके फेवरेट ऑर्नामेंट्स हैं, वो सब वहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, उनकी जो ब्यूरियल साइट है वहाँ पे। अगर हम बात करें मेहरगढ़ की, मेहरगढ़ स्टूडेंट्स एक यहाँ पे इम्पोर्टेंट इसका ज्योग्राफिकली लोकेशन भी है कि मेहरगढ़ जहाँ पे लोकेटेड था वो उस समय में एक ट्रेड रूट हुआ करता था इंडिया का, इंडियन सब कॉन्टिनेंट का। उस समय में जो अफगानिस्तान है या सेंट्रल एशिया है उस ट्रेड रूट के अंदर में ये गिरा करता था। इसी वजह से मेहरगढ़ के अंदर आपको जो दूसरी साइट्स के अंदर जो थिंग्स हैं जो मिलती हैं, जो वहाँ का सिमिलरिटी आपको देखने को मिलेगी। अगर इसके अलावा अगर हम बात करें वहाँ पे जो हाउसेज हैं वो वहाँ पे मिले हैं मेहरगढ़ के अंदर में, तो ये भी वहाँ की एक फाइंडिंग है। बुर्ज होम के अंदर में आपको पिट्स मिलेंगे, यहाँ पे आपको मैन हिर्स आपको देखने को मिलेंगी। मैन हिर्स बेसिकली यहाँ पोट्री के जो डेवलपमेंट से रिलेटेड है। पोट्री का डेवलपमेंट क्यों हुआ था स्टूडेंट्स, आप देखिए कि जब सरप्लस जो एग्रीकल्चर है उसका प्रोडक्शन होने लगा तो उसको स्टोर करने के लिए कुछ ऐसे को, कोई ऐसे अगर हम बात करें कोई ऐसी वस्तु की ज़रूरत थी कि जिससे जो ग्रेन है उसको स्टोर किया जा सके, तो उस समय में इस वजह से जो पोट्री है उसका डेवलपमेंट आपको देखने को मिलेगा। तो बुर्ज होम के अंदर आपको इसके जो काफ़ी सारे एविडेंस है वो देखने को मिलेंगे। और स्टूडेंट कश्मीर के अंदर एक साइट और है, गुप कराल नाम से एक साइट है, तो उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। दाओजली जो हेडिंग नाम की जो साइट है ये आपको आसाम के अंदर देखने को मिलेगी, ये कश्मीर के अंदर है।
मेहरगढ़ यहाँ पे सही आंसर होगा। ये पाकिस्तान के अंदर प्रेजेंट समय में जो पाकिस्तान है वहाँ पे लोकेटेड है। ट्रेड रूट के अंदर लोकेटेड थी। सीटेड मदर, मदर गोडेस हैं जो बिल्कुल बैठी हुई पोजीशन में हैं, वो बैठे हुए हैं। तो सीटेड मदर की यहाँ पे एक जो अगर हम बात करें जो स्कल्पचर है वो यहाँ पे मिलती है। तो this is all about the first question. Mehrgarh की जो साइट है वो इंडिया से बाहर पाकिस्तान के अंदर लोकेटेड है। हैलूर की अगर हम बात करें तो ये कर्नाटका के अंदर लोकेटेड है और यहाँ पे आपको रेड एंड ब्लैक काइंड की जो पोट्री है वो देखने को मिलती है। स्टूडेंट्स अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, next question is about the Harsh Charitra के बारे में है। हर्ष चरित्रा बेसिकली बायोग्राफी है हर्षवर्धन की। हर्षवर्धन जो थानेसर से रूल किया करते थे, थानेसर जो प्रेजेंट समय में हरियाणा के अंदर लोकेटेड है, जो कुरुक्षेत्र का एरिया है, कुरुक्षेत्र का जो लोकेशन है वहाँ पे थानेसर नाम की एक जगह थी, तो वहाँ से रूल किया करते थे हर्षवर्धन। हर्षवर्धन उसके बाद में आपको इनकी स्टोरी पता होगी कि हर्षवर्धन की बहन है, उनकी शादी होती है कन्नौज के अंदर में। उनकी बहन के इनके जो जीजाजी होते हैं उसकी यहाँ पे डेथ कर दी जाती है, उनको मार दिया जाता है। शशांक नाम का एक राजा होता है जो बंगाल से बिलोंग किया करता था, शशांक नाम के एक राजा के द्वारा। इनकी बहन भी अपनी जो बेसिकली हम बात करें कि जोहर करने वाली थी, पर जो हर्षवर्धन है वो जंगल में जाके बचाते हैं। उन्हीं के प्रोटेक्शन के रूप में यहाँ इनके जो बड़े भाई होते हैं, जो अगर हम बात करें राज्यवर्धन, उनकी डेथ हो जाती है। और उसके बाद में हर्षवर्धन अपना अपना किंगडम और अपनी जो बहन का जो किंगडम था, यहाँ पे जो कन्नौज का एरिया है, उसको दोनों को मर्ज करते हैं। इस वजह से हर्षवर्धन का जो किंगडम है उसका एरिया इंक्रीज होता है। तो हर्षवर्धन से रिलेटेड ही यहाँ पे हमको देखने को मिलेगी कि हर्षवर्धन की एक बायोग्राफी है, उसको हर्ष चरित्रा बोलते हैं। हर्ष चरित्रा जो हर्षवर्धन की हर्षा, जिनको आपने सुना होगा न्यूज़ उसके अंदर में बेसिकली हिस्ट्री के बारे में जब भी आपने रीड किया होगा किताबों में, तो हर्षवर्धन का यहाँ पे हमको देखने को मिलता है कि इनकी ये जो किताब थी हर्षवर्धन के द्वारा नहीं लिखी हुई थी। ये बेसिकली इनके कोर्ट पोइट होते हैं बाण भट्ट, बाण भट्ट इनके कोर्ट पोइट होते हैं, उनके द्वारा ये किताब लिखी गई थी हर्ष चरित्रा, हर्षवर्धन के द्वारा नहीं लिखी थी। इस वजह से फर्स्ट स्टेटमेंट का एक हाफ है वो यहाँ पे इनकरेक्ट होता है। सेकंड अगर हम बात करें हर्ष चरित्रा की, तो हर्ष चरित्रा बेसिकली संस्कृत लैंग्वेज के अंदर लिखी हुई थी, तो ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें जो हीन श्यांग हैं, हीन श्यांग जिनको काफ़ी फेमस पर्सनैलिटी हैं, चाइना से आते हैं, ट्रैवल करते हैं इंडिया के अंदर में, इंडिया के अंदर में ट्रैवल करते हैं और हर्षवर्धन के जो किंगडम है वहाँ पे रहते हैं। हर्षवर्धन किस तरीके से वहाँ पे उस समय में जो रिलीजियस पीपल्स हैं उनको पैट्रोनाइज किया करते थे, उसके बारे में भी उन्होंने अपनी किताब में लिखा है, उसके बारे में भी हमको देखने को मिलता है।
हीन श्यांग के बारे में यहाँ पे हमको देखने को मिलता है कि हीन श्यांग और भी जो दूसरे किंगडम्स हैं, जो दूसरी डायनेस्टीज हैं, उनके एरिया में भी ट्रैवल किए थे उस समय में। जैसे आप देखिए जो चालुक्य का डायनेस्टी है तो उनके एरिया में वो जाते हैं। इसके अलावा और भी जो डायनेस्टीज उस समय में रूल किया करती थी, पल्लवा नाम की एक डायनेस्टी है, वहाँ पे भी वो जाते हैं। हर्षवर्धन की भी यहाँ पे हमको कहानी देखने को मिलती है कि हर्षवर्धन अपने एम्पायर को एक्सपेंड करना चाहते थे। प्रेजेंट उस समय में वो रूल किया करते थे नॉर्दर्न इंडिया में, तो वो इसको जो अपने एम्पायर है उसको एक्सपेंड करके सदर्न इंडिया तक पहुंचाना चाहते थे। जैसे ही हर्षवर्धन यहाँ पे नर्मदा को क्रॉस करने के लिए जाते हैं अपने साउथ के एक्सपेडिशन के ऊपर में, तो यहाँ पे चालुक्यन किंग हैं, उनके द्वारा इनकी डेथ कर दी जाती है। तो Harsha will be no Harsh, Harsha इतना हैप्पी नहीं होता है आफ्टर द डेट नर्मदा के बाद में, और हर्षा का जो एम्पायर है यहाँ धीरे धीरे आपको डिक्लाइन करता हुआ दिखाई देगा। तो हीन श्यांग जो इनके समय में इनके कोर्ट के अंदर में विजिट किए थे, बाद में इन्होंने नालंदा के अंदर भी गए हैं। नालंदा जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूशन था उस समय में, और नालंदा डायनेस्टी, नालंदा जो यूनिवर्सिटी है उसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि नालंदा को बेसिकली जो गुप्ता डायनेस्टी के एक रूलर थे कुमार गुप्त, कुमार गुप्त के द्वारा वो जो नालंदा यूनिवर्सिटी है उसका डेवलपमेंट किया गया, उसको इस्टेब्लिश किया गया था। तो हीन श्यांग वहाँ भी विजिट किए थे। तो हीन श्यांग के बारे में बेसिकली किताब के अंदर बताया गया है, नाइन नंबर चैप्टर है इस जो हर्षचरित्रा नाम की जो किताब है इसका नौवां चैप्टर है जिसके अंदर बताया गया है हीन श्यांग के बारे में। आप यहाँ पे कमेंट सेक्शन के अंदर बताना कि हीन श्यांग की जो खुद की एक किताब होती है वो किताब कौन सी थी, उस किताब का नाम क्या था, उसके बारे में आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताना। तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट इनकरेक्ट हुए हैं हर्षचरित्रा से रिलेटेड। हमने यहाँ हर्षा के बारे में देखा तो डी यहाँ पे आंसर होगा कि हीन श्यांग के बारे में मेंशन है, written by the Banabhatta, Banabhatta के द्वारा लिखी हुई है, संस्कृत लैंग्वेज के अंदर में ये लिखी गई है। अगर हम बात करें थर्ड क्वेश्चन की students, third question is about the Babur से रिलेटेड है। बाबर के बारे में आपको पता होना चाहिए, बाबर सेंट्रल एशिया से बिलोंग करते हैं और वहाँ पे जो अगर हम बात करें कि चंगेज़ खान की डायनेस्टी से भी बिलोंग किया करते थे, फादर की लीनिएज से एक दूसरे वहाँ पे वॉरियर हुआ करते थे, उनकी वहाँ से बिलोंग किया करते थे। मदर की अगर लीनिएज के थ्रू बात करें, ट्री लाइन के थ्रू फैमिली ट्री जो क्रिएट होता है, वहाँ पे ये चंगेज़ खान से बिलोंग किया करते थे। बाबर की अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, बाबर को बेसिकली जो लोकल नेटिव इनका प्लेस होता है वो होता है फरगना।
फरगना ये टेक ओवर नहीं कर पाते हैं, फरगना पे कंटिन्यू अटैक करते हैं, बट उसके बाद में ये इंडिया की तरफ मूव करते हैं। और कुछ कुछ हिस्टोरियंस ने ऐसा भी बताया है कि बाबर बेसिकली इंडिया नहीं आना चाहते थे, बट कुछ ऐसे लोग यहाँ पे इस समय में लोधी डायनेस्टी रूल किया करती थी, तो लोधी डायनेस्टी से कुछ लोग खुश नहीं थे, उनके द्वारा बाबर को इनवाइट किया गया कि आप इंडिया आइए, इंडिया के ऊपर आके अटैक कीजिए। और उस समय में जो डायनेस्टीज इंडिया में रूल किया करती थी अलग-अलग एरियाज़ के अंदर में, उनको लगा कि बाबर यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आने के बाद में वो डिफीट करेंगे। यहाँ पे जो अगर हम बात करें जो लोधी डायनेस्टी के जो रूलर थे इब्राहिम लोधी, उनको यहाँ पे ये डिफीट करेंगे और उसके बाद में बाबर है वापस चले जाएंगे सेंट्रल एशिया में और यहाँ पे हमारे लिए रूल करने के लिए एक बिल्कुल ओपन स्पेस होगा, ऐसा उनका मानना था। कुछ हिस्टोरियंस ने इसके बारे में एक्सप्लेन भी किया है। तो बाबर सबसे पहले यहाँ पे आते हैं 1526 के अंदर में, 1526 के समय यहाँ आते हैं और बैटल ऑफ पानीपत है वो यहाँ पे लड़ाई लड़ते हैं। बैटल ऑफ पानीपत यहाँ पे देखने को मिलेगा इब्राहिम लोदी और इब्राहिम लोदी के बाद में बाबर के बीच में ये लड़ाई होती है। ये लड़ाई के अंदर बाबर इनिशियल फेज में बाबर यहाँ पे डिफीट कर रहे होते हैं, बाद में वो सेकंड फेज में अपनी इनकी डिप्लोमेसी की वजह से और इनकी वॉर की जो टेक्निक है, जो इनकी स्किल होती हैं, उसकी वजह से ये बेसिकली यहाँ पे जो वॉर है उसको जीत जाते हैं। इब्राहिम लोदी का यहाँ डिफीट होता है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि उसके बाद में बैटल ऑफ खानवा होती है। बैटल ऑफ खानवा आपको यहाँ पे अगर हम बात करें महाराणा सांगा हैं जो मेवाड़ के वहाँ पे रूलर हुआ करते थे और बाबर के बीच में देखने को मिलेगी। यहाँ पे बाबर पहली बार जिहाद का यूज करते हैं कि जी अपने धर्म की स्थापना के लिए जो बेसिकली यहाँ दूसरे जो रूलर हुआ करते थे वहाँ जिहाद का नारा देते हैं। इसके बाद में बैटल ऑफ चंदेरी है। बैटल ऑफ चंदेरी आपको देखने को मिलेगी, जो चंदेरी नाम का जो ग्वालियर के पास जो एरिया है चंदेरी का, वहाँ के जो रूलर्स थे उनको यहाँ डिफीट किया जाता है बाबर के द्वारा। और चंदेरी की जो साड़ियाँ हैं वो भी काफ़ी फेमस हैं, हमारे जो हैंडीक्राफ्ट के अंदर में आपको रीड करने को लिए मिलेगा। अगर हम बात करें battle of Karnal, battle of Karnal student 1739 के समय में होता है। और बैटल ऑफ करनाल को बेसिकली उस समय में नादिर शाह, जब 1707 के समय में 1707 के समय में औरंगजेब का जो रूल है वो एंड होता है और उसके बाद में लेटर मुगल्स जो आते हैं अलग-अलग जो छोटे-छोटे समय में रूल करेंगे उनका समय आता है। कोई भी इस तरीके का अगर हम बात करें कि कोई टोल किंग नहीं हुआ था कि लंबे समय तक रूल कर सके या मोस्ट पावरफुल हो, इस तरीके का कोई रूलर नहीं था। उस समय के रूलर्स को तो बेसिकली इस तरीके से भी बोला जाता था कि they are the Shah ए पालम, कि उनका जो पालम का एरिया है दिल्ली में वहाँ तक इनकी नहीं चलती है। और लास्ट फेज में तो हमको इस तरीके से देखने को मिलेगा कि जो लेटर मुगल्स में कुछ ऐसे मुगल्स होते हैं जिनकी लाल किला के बाहर जो रेड फोर्ट है उसके बाहर उनकी पावर नहीं होती है, मैक्सिमम उनकी पावर ओनली रेड फोर्ट तक उनकी लिमिटेड होती है।
तो बैटल ऑफ करनाल 1739 के उस समय में होता है और उस समय तो जो मुगल डायनेस्टी है वो भी डिक्लाइन के ऊपर में चली जाती है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो आपको देखने को मिलेगा कि B is the right answer, कि बैटल ऑफ करनाल से बाबर एसोसिएटेड नहीं थे। बाबर का जो टाइम पीरियड है 1526 से लेकर 1530 तक का समय है। उसके बाद में इनके बेटे जो होते हैं हुमायूं टेक ओवर करते हैं। हुमायूं के बाद में उनके बेटे आते हैं। हुमायूं का जो टाइम पीरियड है वो आपको इतना वेल इस्टेब्लिश नहीं देखने को मिलता है। उसके बाद में यहाँ पे अकबर आएंगे। अकबर के बाद में आपको अलग-अलग तरीके के जो डिफरेंट डिफरेंट किंग्स हैं वो देखने को मिलेंगे। अकबर ने काफ़ी लंबे समय तक रूल किया था, वैसे आपको इसके बारे में भी पता होना चाहिए कौन-कौन से जो आर्किटेक्चर से रिलेटेड उन्होंने कुछ जो आर्किटेक्चर है वो कंस्ट्रक्ट करवाए, उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा बी आंसर, कि बैटल ऑफ करनाल है जो बेसिकली नादिर शाह के समय होती है। नादिर शाह जब इंडिया में अटैक करते हैं और उससे रिलेटेड नहीं है बाबर। अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, next question is about the Appar, Andal और इन सब से रिलेटेड है। ऐसा पूछा गया है कि ये जो टर्म है ये आपने काफ़ी बार सुनी होगी मेडिवल इंडिया में, ये किस चीज़ से रिलेटेड है। स्टूडेंट्स, अगर आपने भक्ति मूवमेंट को अगर आपने अगर रीड किया है तो आपको पता होगा कि भक्ति मूवमेंट लेटर फेज में डिवाइड होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो भगवान विष्णु को मानते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो भगवान शिव जो हैं उनको मानते हैं, उनको यहाँ पे फॉलो करते हैं, उनको यहाँ पे बेसिकली हम बात करें जो प्रीच करते हैं, तो उनको यहाँ डिवाइड किया गया है नैनार्स और अलवार्स के रूप में। अलवार बेसिकली वो लोग हैं जो भगवान विष्णु को मानते हैं, विष्णु के जितने भी यहाँ पे टाइप्स हैं उनको ये फॉलो करते हैं, उनको प्रीच करते हैं। नैनवार्स बेसिकली भगवान जो लॉर्ड शिव हैं उनको यहाँ पे वर्शिप करते हैं, तो उन्हीं से रिलेटेड ये लोग हैं। इनकी अलग-अलग सेक्ट्स में अलग-अलग किताबें हैं, कुछ वुमेन भी हैं, अंदेल बेसिकली एक वुमेन है जो इसके अंदर एसोसिएटेड हैं। इसके बारे में भी आपको एनसीईआरटी की जो सेवन्थ क्लास की एनसीईआरटी है उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। तो आप जब भी एनसीईआरटी को रीड करो तो केयरफुली वे में रीड किया करो, जिससे आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन है वो वहाँ पे देखने को मिलती है, चाहे वो एनसीईआरटी के अंदर मैप हो या कोई वहाँ पे डायग्राम दिया गया है या कोई वहाँ पे अगर हम बात करें कोई बॉक्स बना के इन्फॉर्मेशन बताई गई है, तो वहाँ पे आपको काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन है वो मिलती है। और यूपीएससी के द्वारा काफ़ी बार जो क्वेश्चंस हैं वो इन्हीं एनसीईआरटीज़ के इन बॉक्स में, मैप में या डायग्राम के अंदर से पूछ लिए जाते हैं, तो इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो नैनवार और अलवार हैं, अप्पर अंदेल और द अगर हम बात करें जो सुंदरर हैं वो बेसिकली भक्ति मूवमेंट से related different different kind of sect जो अलग-अलग भगवान की पूजा करते हैं उससे रिलेटेड यहाँ बिलीवर हैं, उसके यहाँ पे बेसिकली उसको प्रीच करने वाले लोग हैं, उसके सेंट हैं।
अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, next question is about the इनमें कुछ क्वीन हैं, कुछ रानियां हैं जिन्होंने भारत के ऊपर रूल किया है, भारत के कुछ हिस्सों में रूल किया है। तो उनके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से कौन सी क्वीन है जिन्होंने जो दिल्ली सल्तनत है, जो दिल्ली सल्तनत का जो समय था उस समय में रूल किया था, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है। तो स्टूडेंट सबसे पहले आपको क्वीन के बारे में पता होना चाहिए, टाइम पीरियड के बारे में पता होना चाहिए कि कौन से टाइम पीरियड से वो बिलोंग करते हैं और कहाँ पे उन्होंने रूल किया है। इसके बारे में आपको बेसिकली पता होगा तो आप इस क्वेश्चन को सोल्व कर पाओगे। सबसे पहले आप देखिए कि डिड्डा का नाम बताया गया है। डिड्डा बेसिकली कश्मीर की रानी थी, कश्मीर के अंदर अंदर इन्होंने रूल किया था और इनका रूल आपको देखने को मिलेगा कि नाइन्थ सेंचुरी और टेंथ सेंचुरी का जो समय है उस समय में इनका रूल आपको देखने को मिलेगा। तो दिल्ली सल्तनत का अगर समय की बात करें तो दिल्ली सल्तनत बेसिकली 1206 में इस्टेब्लिश होती है, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इस्टेब्लिश की जाती है और ये यहाँ पे 1526 तक रूल देखने को मिलता है। पांच डायनेस्टी इसके समय में आती हैं, slave dynasty, Khilji dynasty, Tughlaq dynasty, इस तरीके से पांच डायनेस्टी आपको देखने को मिलती हैं। 1526 में बैटल ऑफ पानीपत होती है। लोधी डायनेस्टी सबसे लास्ट डायनेस्टी होती है। उसी लोधी डायनेस्टी के एक रूलर थे इब्राहिम लोधी। इब्राहिम लोधी का यहाँ पे लड़ाई होती है बाबर के साथ में। बाबर जो सेंट्रल एशिया से आए थे, फरगना से आते हैं, बाबर के साथ में लड़ाई होती है। इब्राहिम लोधी का यहाँ पे डिफीट होता है और उसके साथ में ही मुग़ल रूल जो है उसका यहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट होता है इंडिया के अंदर में, और दिल्ली सल्तनत का जो समय था वो यहाँ पे ख़त्म होता है। तो दिल्ली सल्तनत के समय में आपको यहाँ पे डिड्डा है वो नहीं देखने को मिलेंगी क्योंकि ये नाइन्थ और टेंथ सेंचुरी से रिलेटेड हैं। 980 जो समय है, 980 से लेकर 1003 तक ये रूल करती हैं। अगर हम बात करें रानी रुद्रमा देवी, तो काकतिया नाम का एक किंगडम हुआ करता था। हमारे जो वारंगल नाम की जगह है, आंध्र प्रदेश तेलंगाना का जो एरिया है, वहाँ पे जो वारंगल नाम की जो जगह है वहाँ से एक किंगडम हुआ करता था काकतिया। तो काकतिया डायनेस्टी से बिलोंग किया करती हैं रानी रुद्रमा देवी। रानी रुद्रमा देवी का जो समय है वो आपको देखने को मिलेगा 1262 से लेकर 1289 तक। 1262 से लेकर 1289 तक का समय है रानी रुद्रमा देवी का। तो हाँ, रानी रुद्रमा देवी ने बेसिकली जो रूल किया था वो दिल्ली सल्तनत के समय में रूल किया था, ये बिल्कुल मान सकते हैं हम। अगर हम बात करें रजिया सुल्तान की, तो जो स्लेव डायनेस्टी जिसको 1206 में, जिसको ममलूक डायनेस्टी के रूप में भी जाना जाता है, जिसकी स्टेब्लिश कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी, और कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुछ यहाँ पे बिल्डिंग्स भी बनाई जिसमें आप एक कुतुब मीनार आप देखिए। बट स्टूडेंट्स आपको यहाँ पे याद होना चाहिए कि कुतुब मीनार बेसिकली कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने नाम के ऊपर नहीं बनाई थी। बेसिकली कुतुब मीनार एक वहाँ पे एक सूफी सेंट थे बख्तियार काकी, उनकी याद में उन्होंने कुतुब मीनार है वो क्रिएट की थी। ढाई दिन का झोंपड़ा राजस्थान के अजमेर के अंदर उन्होंने बनाया।
बेसिकली ये कुछ बिल्डिंग्स जो बनाई गई हैं वहाँ पे ऑलरेडी कुछ टेम्पल हैं, टेम्पल का आर्किटेक्चर मिलेगा आपको, उसको डिस्ट्रॉय करते हुए ये बिल्डिंग्स क्रिएट की गई थी। तो कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद में उनके दामाद उनको टेक ओवर करते हैं, क्योंकि उनके जो बेटे थे वो स्किलफुल नहीं थे, उनके पास में इतनी स्किल नहीं होती हैं। तो इल्तुतमिश पावर में आएंगे और इल्तुतमिश की बेटी होती हैं रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान ने कुछ समय के लिए यहाँ पे रूल किया है। कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है क्या रजिया सुल्तान पहली इंडियन लेडी थी या इंडिया के अंदर पहली रूलर थी जो जिन्होंने रूल किया। तो स्टूडेंट्स ये स्टेटमेंट बिल्कुल इनकरेक्ट होगा। हमको एंशिएंट इंडिया के समय में अगर हम बात करें कि राष्ट्रकूट डायनेस्टी में हमको अमोघ वर्ष राम के किंग होते हैं, उनकी बेटी हमको देखने को मिलती हैं कि वो रायचूर डोआब के अंदर में वो वहाँ पे रूल करती हैं। तो बेसिकली यहाँ पे रजिया सुल्तान है 1236 से लेकर 1240 तक रूल करती हैं। और रजिया सुल्तान का जो रूल था वो उस समय में उनके जो किंगडम के अंदर में ही जो उनके जो ब्यूरोक्रेट हुआ करते थे या दरबारी लोग हुआ करते थे उन्हीं को वो पसंद नहीं आता है और वो एक प्लान बनाते हैं और रजिया सुल्तान की यहाँ पे डेथ होती है। और इसके साथ ही स्लेव डायनेस्टी के फिर एक बाद में लेटर फेज में एक रूलर आते हैं बलबन, और बलबन उस स्लेव डायनेस्टी के सबसे लास्ट रूलर होते हैं, वो वहाँ पे रूल करते हैं। ममलूक डायनेस्टी का इसके साथ में एंड हो जाता है। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से अगर हम बात करें आंसर की, रानी रुद्रमा देवी जो काकतीय डायनेस्टी से थी वो दिल्ली सल्तनत के समय में थी, और रजिया सुल्तान हैं वो भी दिल्ली सल्तनत से बिलोंग किया करती थी। तो बेसिकली यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा डी आंसर। अगर हम बात करें स्टूडेंट्स रानी रुद्रमा देवी की, तो आपको पता होना चाहिए माइक्रोपोलो, मार्क, माइक्रोपोलो नाम के एक ट्रेवलर थे, वो वहाँ पे विजिट किए थे काकतीय डायनेस्टी के समय में। और काकतीय डायनेस्टी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर है। अभी रिसेंटली उनके कुछ आर्किटेक्चर हैं जिनको रिकॉग्नाइज किया गया है, उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि वहाँ पे जो रमप्पा टेम्पल है, बेसिकली रमप्पा टेम्पल किनके किनको डेडिकेटेड है, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो this is all about the queens जो रूल की हैं उनके बारे में हमने देखा। हमने यहाँ पे जो नैनवार और अलवार नाम के जो सेंट हुआ करते थे उनके बारे में देखा। हमने यहाँ पे बाबर के समय में कौन-कौन सी लड़ाई हुई हैं उनके बारे में देखा, और जो बैटल ऑफ करनाल जो यहाँ पे नादिर शाह के समय में फाइट की जाती है उसके बारे में हमने देखा। और स्टूडेंट्स हमने यहाँ पे देखने की कोशिश की हर्ष चरित्रा जो किताब है जिसको उनके एक, अ, कोर्ट पोइट होते हैं बाण भट्ट, उनके द्वारा लिखा गया था। तो हर्ष की जो कहानी बताई गई है जो हीन श्यांग हैं जो विजिट करते हैं हर्ष के समय में, उनके बारे में यहाँ मेंशन किया गया है किताब के अंदर में। और कौन सी साइट है जिसमें मेहरगढ़ नाम की साइट जो भारत के अंदर नहीं लोकेटेड है, प्रेजेंट समय में पाकिस्तान के अंदर लोकेटेड है, तो उन सब के बारे में यहाँ पे हमने इस लेक्चर के अंदर देखा। तो आप जो भी इन्फॉर्मेशन मिली है उसको नोट डाउन कीजिए, एन सी आर टीज़ को अच्छे से ज़रूर रीड कीजिए। एन सी आर टी को आप रीड करोगे तो आपको preparation में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी और उसको अंडरस्टैंड करने में भी काफ़ी हेल्प मिलेगी और एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं एन सी आर टी से। तो स्टूडेंट्स कंटिन्यू हार्डवर्क कीजिए। कोई भी आपको प्रॉब्लम हो अगर सिविल सर्विस के एग्ज़ाम की preparation से रिलेटेड तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। हमारी मेल आईडी आपको हमारे Telegram Channel है वहाँ पे मिल जाएगी, तो आप कांटेक्ट कीजिए कोई भी प्रॉब्लम हो आपको preparation से रिलेटेड, और कंटिन्यू हार्डवर्क कीजिए क्योंकि 2023 का जो एग्ज़ाम है वो ज़्यादा दिन दूर नहीं है, हमको उसको निकालना है तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। Thank you students, thank you very much.